Hello students, good morning, have a nice day and take care of you students. Welcome back to GOPAL STUDY CIRCLE. Students, इस वीडियो में हम स्टडी करने वाले हैं लेसन नंबर फाइव, धरती को महकाए। यह लेसन कक्षा सिक्स का हिंदी की पाठ्यपुस्तक प्रथम सत्र में से लिया गया है। तो चलो हम शुरू करते हैं धरती को महकाए। यह एक काव्य है। ओके, तो लेट्स स्टार्ट इट। पहले इसके बारे में हम माहिती प्राप्त कर लेते हैं, इंफॉर्मेशन। इस काव्य में प्रकृति के तत्व, फूल, सूरज, दीपक की बात कही गई है। मतलब इस काव्य में आपको किसके बारे में बात बताई गई है? तो प्रकृति के जो तत्व है, फूल है, सूरज है, दीपक की बात कही गई है। फूल हमेशा मुस्कुराता रहता है, यस, और सूरज रोज अपना प्रकाश फैलाने का कार्य करता रहता है और दीपक खुद जलकर जगत को रोशनी देता है। हमें भी किसी भी परिस्थिति में प्रसन्नता से अपना काम करना चाहिए और अपनी धरती को ज़्यादा से ज़्यादा सुंदर बनाने की कोशिश करनी चाहिए। ओके, अभी शब्दार्थ के बारे में देख रहे थे। शब्दार्थ तो धरती, धरती का मतलब होता है भूमि। अंधकार, अंधकार का मतलब होता है अंधेरा। दीपक, दीपक का मतलब होता है दीप। हरदम, हरदम का मतलब होता है हमेशा। महक, महक का मतलब होता है सुगंध। रोशन, रोशन का मतलब होता है उजाला। अंतर, अंतर का मतलब होता है हृदय, दिल। ओके, चलो अब स्टार्ट करते हैं यह काव्य। पहला दिया गया है, बगिया के फूलों को देखो कैसे खुश खुश रहते हैं, आंधी हो पानी हो चाहे सबको हंस हंस सहते हैं। सूरज की किरणों को देखो रोज धरा पर आती है, अंधकार को दूर भगाकर सारा जग चमकाती है। दीपक को देखो कैसे यह हरदम जलता रहता है, अपना अंतर जरा जरा कर रोशन जग को करता है। आओ हम भी इंसान बन के जग में अपना नाम कमाए, अच्छे सच्चे काम करें और सारी धरती को महकाए। ठीक है, चलो अभी जो पहला दिया है उसका मतलब क्या है? बगिया के फूलों को देखो कैसे खुश खुश रहते हैं। यस मीन्स आप बगीचे में गए हो ना, तो वहाँ के जो फूल है ना उसको आप देखो, वो ऑलवेज खिले हुए रहते हैं, खुश रहते हैं। ठीक है ना, अभी आपने देखा होगा फूल ऑलवेज सुबह से लेके शाम तक क्या रहते हैं, खुश रहते हैं, खिले हुए रहते हैं। ठीक है ना, प्रसन्न रहते हुए। यस, चाहे आंधी हो या पानी हो, तूफान आए, ठीक है, वो कभी मतलब मुरझा जाते नहीं हैं। ठीक है, वो सबको हंस हंस सहते हैं, मतलब सुखी से, मतलब अच्छे से सभी को सह लेते हैं, जैसे भी परिस्थिति हो वैसे।
अब सूरज की किरणों से देखो, सूरज की किरणों को देखना है आपको कि देखो कि रोज धरा पर आती है। धरा मतलब पृथ्वी, हाँ ठीक है ना। तो जैसे ही सुबह होती है ना तो सूरज की किरणें हमारी पृथ्वी पे पड़ती है और हर जगह उजाला फैलाती है और जो अंधेरा है ना, अंधकार, उसको क्या दूर भगाती है और सारे जग को चमकाती है। कौन? सूरज की किरणें, ठीक है ना। अभी आप सोचो, अगर सूरज की किरणें अगर पृथ्वी पे ना पड़े तो क्या होगा? पूरी पृथ्वी पे क्या रहेगा? अंधेरा रहेगा ना। फिर हम कोई भी काम कर पाएंगे? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ओके, चलो नेक्स्ट है, दीपक को देखो कैसे यह हरदम हरदम जलता रहता है। दीपक को देखो कैसे यह हरदम जलता रहता है, अपना अंतर जला जला कर रोशन जग को करता है। दीपक मीन्स दिया। ओके, तो आप देखो यार, किसी भी दिए को देखोगे ना तो खुद जल जाएगा, पर खुद जलकर अपने आसपास का जो हाँ विस्तार है ना, एरिया, ठीक है, उसको क्या करेगा? उजाला कर देगा। अपने आसपास की जगह को क्या कर देगा? प्रकाशित कर देगा। आए ना, वो खुद जल जाता है पर दूसरों को प्रकाश देता है, दूसरों को उजाला देता है। तो दीपक से हमें यह बात सीखनी चाहिए। नेक्स्ट, आओ हम भी इंसान बनकर जग में अपना नाम कमाए, अच्छे सच्चे काम करें और सारी धरती को महकाए। सही तो बात बताइए, ठीक है ना। हम सभी लोग इंसान तो है, पर हमारे अंदर इंसानियत कुछ वक्त के लिए मर जाती है। हाँ, मैं ना बोलते हैं ना कि जब कोई मुसीबत में आते हैं ना, कोई मुसीबत में गिर जाता है तो उसकी हम हेल्प नहीं करते। हम बोलते हैं कि वो मेरा थोड़ी काम है, है ना। तो हम इंसान तो है, पर हमारे अंदर जो इंसानियत है ना वो मर चुकी है। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि हम सब लोग के अंदर जो इंसानियत है उसको जगाए, एक दूसरे के साथ मिले, आगे बढ़े और एक दूसरे की मदद करे और अच्छे और सच्चे काम कर कर ये पूरी धरती को महकाए, ठीक है ना। तो प्लीज़ लोगों के प्रति जो द्वेषा है ना, वो बदले की भावना, जरा जरापन वगैरह, ठीक है ना, वो सब कुछ दूर कर दो, ठीक है। हमें किसी से आगे नहीं निकलना है, हमें एक दूसरे के साथ मिलकर खुद से आगे निकलना है, एक दूसरे के साथ मिलकर आगे निकलना है, सबको आगे ले जाना है, सबको प्यार बांटना है, ओके, और अच्छे अच्छे काम करने हैं और पूरी धरती को महकाना है। यही हमारा जीवन का उद्देश्य होना चाहिए।
ओके स्टूडेंट्स, I hope कि आपको यह समझ में आया होगा। तो आपने पहले फूल से क्या सीखा? तो फूल से सीखा खुश रहना, ठीक है ना। आपने सूरज से क्या सीखा? सूरज अपनी जो किरणें हैं ना वो पूरी पृथ्वी पे फैलाते हैं, धरा पे फैलाते हैं, ठीक है ना। ओके, और क्या करता है? अंधेरा दूर करता है। उसी तरह दीपक खुद जल जाता है और अपने आसपास प्रकाश फैलाता है और पूरे जग को रोशन करता है। इसी तरह से ही हमें इंसान बनकर, ठीक है, हमारे अंदर जो इंसानियत है उसको जगा कर, भाईचारा की भावना बनाकर आगे बढ़ना है, सबको प्रसन्न करना है, सबको प्यार बांटना है, ओके, और हिल मिलकर रहना है। I hope कि आपको यह काव्य जो है धरती को महकाए वो समझ में आ गया होगा। So wish you all the best for this work, good luck and best of luck. And please अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर एंड लाइक कर देना। And thank you so much and good luck again guys.